हिंदू धर्म क्या है और हिंदू धर्म अन्य धर्मों से अलग कैसे है?
देखिए, हिंदू धर्म जो है ना, इसको सनातन धर्म भी बोलते हैं।
जी।
और ये लाखों वर्षों से है।
जी।
जब दुनिया विकसित नहीं थी तो उस समय आज से 2000 साल पहले भारत की जीडीपी सबसे ज़्यादा थी।
हम्म।
पूरी दुनिया के मार्केट पर भारत का दबदबा था। विकसित मैं इसलिए कह रहा हूँ कि महाभारत में जो बोलते हैं कि एक तीर छोड़ा उससे ये नष्ट हो जाता था, एक तीर छोड़ा तो उससे बारिश हो जाती थी, तो ये वो तीर नहीं थे, वो जैसे आजकल मिसाइल होती है तो उस समय उनको तीर की संज्ञा दी गई।
हम्म। जी।
तो साइंस और टेक्नोलॉजी के मामले में, चिकित्सा के मामले में, education के मामले में, जीडीपी के मामले में, हर जगह जो है भारत विकसित था। और हिंदू सभ्यता, सनातन सभ्यता बहुत पुरानी है और ऐसा मानते हैं क्योंकि ये सनातन धर्म है तो ये कभी ख़त्म नहीं हो सकता।
जी।
रही बात हिंदुत्व की, तो हिंदुत्व की फिलोसॉफी है jio और जीने दो। आप भी jio और सामने वाले को भी जीने दो।
औरों को। हम्म।
इसी में कहा गया है कि सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया, सभी सुखी हो, सभी निरोग हो। एक हिंदू धर्म ही ऐसा है जो पूरे विश्व की मंगल कामना करता है, पूरे विश्व की कल्याण की सोचता है।
जी।
इसलिए हिंदू धर्म अन्य धर्मों से बहुत अलग है। अन्य धर्मों में क्या है कि उसको धर्म नहीं बोलेंगे, उसको रिलीजन बोलते हैं।
हम्म।
एक किताब हो गई जो उनका मार्गदर्शन करती है, एक उनका गुरु हो जाता है और एक उनकी पूजा की पद्धति होती है।
जी।
जैसे लोग नमाज करते हैं तो उनकी पद्धति है पर्टिकुलर, किताब है उनकी, उनका कोई पैगंबर है तो उसको रिलीजन बोलेंगे, उसको धर्म नहीं बोलेंगे। लेकिन हिंदू धर्म जो है ना, वो जीवन पद्धति है, वो जीवन जीने का तरीका है।
जी।
हिंदू धर्म सह अस्तित्व को रिप्रेजेंट करता है, मानी सभी के अस्तित्व को मानता है। यही कारण है कि दुनिया की पहली मस्जिद जो है वो केरल में बनी। यही कारण है कि जितने भी धर्म के लोग आए वो भारत में फले फूले विकसित हुए। यही कारण है कि यहूदियों का एक देश है इजराइल, तो यहूदियों ने अपनी किताबों में लिखा है कि भारत ही एक ऐसा देश है जहाँ पर हमें, हम पर किसी तरह का अत्याचार नहीं हुआ। यहूदी भारतीयों की बहुत कद्र करते हैं।
हालांकि ये भी बात है कि आज पूरी दुनिया में हिंदू और यहूदियों के सबसे ज़्यादा पीछे पड़े हुए हैं लोग। अब हिंदू में और यहूदी में अंतर ये है कि यहूदी तो देशभक्त है, हथियार चलाना भी जानते हैं, तो एक छोटा सा देश इजराइल जो है दस-दस मुस्लिम देशों के साथ में लड़ रहा है। लेकिन हिंदू को ये सब नहीं सिखाया गया। हिंदू तो चींटी भी नहीं मारता, वो लड़ना भिड़ना जानता ही नहीं है। उसके साथ बुरा होता है तो कहेगा कि भगवान तेरा बुरा करेगा, लेकिन वो विरोध नहीं करना जानता। और इसीलिए दुनिया की कई ताकतें, कई वैश्विक ताकतें हिंदू धर्म के पीछे पड़ी हुई है कि ये ख़त्म हो जाए तो हिंदुस्तान पर हमारा कब्जा हो जाएगा।
वाह, बहुत अच्छी जानकारी दे रहे हैं पंडित जी आप।
जी
हम आगे बढ़ते हैं। जैसा कि राहुल गांधी जी से सभी वाकिफ़ हैं, राहुल गांधी जी कहते हैं कि हिंदू हिंसक होता है, इस विषय में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, ये राहुल गांधी जी का बहुत ही गलत बयान है।
जी।
इतिहास साक्षी है कि कभी भी हिंदुओं ने कहीं भी किसी भी देश पर, किसी भी समुदाय पर उन्होंने आक्रमण नहीं किया,
हम्म। हम्म।
कभी वर्चस्व की लड़ाई नहीं लड़ी, कभी किसी देश पर कब्जा नहीं किया। मारपीट की तो बात ही अलग है, हिंदू तो चींटी भी नहीं मारता। हिंदू तो जीवों के अस्तित्व की कामना करता है, उनकी सुरक्षा करता है। और एक ऐसा शर्मनाक बयान देना, मुझे लगता है कि मुझे तो राहुल गांधी के हिंदू होने पर ही शक है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।